हाँ सो वेलकम बैक गाइस, मेरा नाम नान है और आज के इस मेक Knowledge Free कैंपेन में हम देखेंगे phonepe wallet से आप किस प्रकार कोई ट्रांजैक्शन करते हैं या पेमेंट करते हैं। इसके पहले कि हम आगे बढ़े, हम एक चीज़ समझते हैं, आ, चाहे कोई भी upi पेमेंट हो, चाहे वो फ़ोनपे हो, गूगल पे हो, अमेज़ॉन पे हो या व्हाट्सएप पे, कोई भी ये सारी चीज़ें हो, इसमें आपको bank account जोड़ना ज़रूरी होता है क्योंकि आपके bank account से ही आप पेमेंट करते हो। कुछ कुछ upi सर्विसेज जैसे paytm या फ़ोनपे, इनमें वॉलेट सिस्टम होता है, तो आप यहाँ पे फ़ोनपे में देख सकते हैं। यहाँ पे जाके अगर मैं नीचे जाऊँ तो phonepe wallet एक रहता है। तो यहाँ पे आप लाइक अभी जैसे कि मेरे पास हज़ार रुपये है, मान के चलिए मैं और सौ रुपये इसमें देना चाहता हूँ, तो ये टॉपअप करना चाहता हूँ वॉलेट को, तो मेरे इस पर्टिकुलर अकाउंट से जो है सौ रुपये ट्रांसफ़र होगा और मुझे upi पिन देना होगा, है ना। तो जैसे मैं upi पिन दे देता हूँ तो ये ट्रांजैक्शन जो है वो सक्सेसफुल हो जाता है और मेरा वॉलेट जो है उतने अमाउंट से रिचार्ज हो जाता है। तो अब मैं अगर अपने वॉलेट में जाऊँ तो वन थाउजेंड की जगह वन थाउजेंड वन हंड्रेड रहेगा, तो ये डेबिट हो गया, ठीक है। इसके बाद होता क्या है कि कई लोग ये सोचने शुरू करते हैं कि इससे आप किसी को पैसे भेज सकते हैं क्या। तो मैं आपको ये बता दूं कि इससे आपको पैसा भेजना या दुकान में जाके आपको अगर पेमेंट करना है तो आप ये वॉलेट मनी उसमें यूज़ नहीं कर सकते हैं। वॉलेट मनी को यूज़ आप केवल रिचार्जेस और बिल्स के लिए कर सकते हैं। यानी कि अगर आपको मान के चलिए कोई अकाउंट में पैसे भेजने हैं या सेल्फ को पैसा भेजने हैं या कॉन्टैक्ट को पैसा भेजना है तो आप वॉलेट मनी यूज़ नहीं कर सकते हैं। इस चीज़ को समझिए आप। तो कई लोगों का ये मानना है कि मैं नारियल पानी पी रहा हूँ, उसके पास like you know scan Q R scanner code है, आप आपको मैं दिखा देता हूँ। तो बेसिकली ये इसका क्यू आर स्कैनर कोड है, तो मैं इसको जैसे क्यू आर स्कैनर कोड को पकड़ता हूँ, या फिर मेरे पास क्यू आर कोड हो या फिर मेरे गैलरी में हो, तो मेरे गैलरी में है, तो आप देख सकते हो ये बेसिकली इमेज है। और यहाँ पे जैसे ही मैंने क्यू आर कोड को स्कैन किया तो अमाउंट तो मैं दे सकता हूँ, लेकिन यहाँ पे आप देखिए नीचे, और ये फ़ोनपे का ही क्यू आर कोड है, तो मैं कहीं पे भी वॉलेट अवेलेबल नहीं आता, तो केवल लाइक लिंक्ड bank अकाउंट्स ही आ रहे हैं, है ना। तो इसलिए आपको स्टोर में पेमेंट करना या अपने bank account में पैसे भेजने हैं तो उसके लिए phonepe wallet नहीं होता। और अगर आपको कोई बोलता है कि होता है और ट्रिक्स बताता है तो आपको केवल बेवकूफ़ बना रहा है, है ना। तो खैर, अगर मान के चलिए मुझे इलेक्ट्रिसिटी बिल भरना है, मोबाइल रिचार्ज कराना है, तो ये सारी चीज़ें इससे हो सकता है। तो यहाँ पे हम कोशिश करते हैं one one zero six eight seven nine two nine confirm कर देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं कि अभी अगर मुझे मान के चलिए यहाँ पे थ्री हंड्रेड रुपीज़ देना है, तो मेरे phonepe wallet से मैं थ्री हंड्रेड रुपीज़ जो है वो मैं दे सकता हूँ। तो ये मेरा phonepe wallet है, थ्री हंड्रेड रुपीज़, ये मेरा फ़ोनपे, ये एडवांस बिल है एक्चुअली एक तरीके से, क्योंकि मेरा अभी कोई बिल ड्यू है ही नहीं।
तो ये केवल इलेक्ट्रिसिटी बिल ही नहीं, आपका लाइक कोई भी चाहे मोबाइल रिचार्ज हो, चाहे एलपीजी सिलेंडर बुक कर रहे हो आप, चाहे आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल हो, तो आप देख सकते हो paid this via PhonePe wallet. तो इस तरीके से phonepe wallet से आप पेमेंट कर सकते हैं, लेकिन एक चीज़ समझिए कि इससे केवल आप अपने रिचार्जेस ही कर सकते हैं, रिचार्जेस और bills, mobile, DTH, electricity, credit card, post paid, LIC, loan repayment, और यहाँ पे व्यू मोड में जितने भी ये सारी चीज़ें देख रहे हैं ये आप कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ये बोलना है कि नहीं नहीं मुझे तो कॉन्टैक्ट को या अकाउंट को या सेल्फ को पैसे भेजने हैं वॉलेट से, तो नहीं होता। वॉलेट का पैसा आप विड्रॉ ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए एक तरीका है, गोल्ड खरीद के बेच के, तो हम बाद में देखेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के इस ट्यूटोरियल से आप कहीं डाइवर्ट नहीं हुए और आपको ऐसा ना लगा हो कि मैंने आपको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की। मैं आपको बस इतना बता रहा हूँ, फैक्ट बता रहा हूँ जो कि होता है। लोग वॉलेट में पैसे डाल देते हैं और सोचते हैं कि paytm में जैसा हो जाता है वॉलेट से पैसे भेजने वाला उसकी लाइक मेथड वो इसमें भी होगा। नहीं, ऐसा नहीं है। यहाँ पे आपको जब आप कॉन्टैक्ट को पैसे भेजते हो, जैसे आपने हमारे ट्यूटोरियल्स में देखा है, तो bank account ही सिर्फ दिखाई देता है, तो उस पर आप bank account से सिलेक्ट करते हो तो आपको upi पिन दे के आप फिर पैसे भेज सकते हो। खैर, आज का अगर आपको हमारा ये काम पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को दबाएं जिससे कि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहे। और हाँ, प्लीज़ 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 इस ट्यूटोरियल को अपने दोस्तों के साथ, परिवार वालों के साथ, फैमिलीज़ के साथ ज़रूर शेयर करें, जिससे कि ये काम दूसरों तक पहुँचे, देश के हर रेसिडेंट, हर निवासी, हर, मैं क्या कहूँ यार, हर तक पहुँचे ये काम, है ना। Thank you so much, God bless, good bye.